वेल किसका फूटा पायल रुहागी पर गुसा और कह दिया कीप यूर माउच शट अंड कीप यूर शट शट आप और चुप रहने की धमकी जो है किसने आखिर दी है पायल को और आखिर क्यूँ बताती हूँ आपको इस वीडियो में आप देख रहे हैं चेतन हंसराज ने शुरू कर दिया और वो भी किसी और के साथ नहीं पायल के साथ जो फिलाल सॉलिटरी कंफाइन्मेंट में यानी काला पानी में कैद है उन्हें सजा दी गई है क्वीन कंगना रेनॉत के चलते और यहाँ पे जो है उनकी आते ही एक ही दिन में कल ही उनकी एंट्री हुई और आज ही के दिन में आज के एपिसोड में हमें चेतन हंसराज और पायल की लड़ाई जगड़ा होते हुए दिखाए देगा ऐसा कुछ तो एक चीज हुआ है जिस वज़ेस से जो है इन दोरों में शायद कोई miscommunication या misunderstanding हुई है या फिर पूनम ने जान बूच के कुछ करा क्योंकि पूनम यहाँ पर एथिक nomination की बात हो रही है चार्चीट की बात हो रही है जो आज के episode में हमें देखाई देगा किसके खिलाफ कौन सी चार्चीट आ रही है कौन किसके खिलाफ nomination दे रहा है अब इसके वज़स से जो है पायल और चेतन के बीच एक लड़ाई जगड़ा जो बड़ा वला हो जाता है जहाँ पे पायल केती मैं तुम्हें नहीं बताओंगी मैं क्यों बताओ तुम्हें पता होने चीए मुझे तो पूनम नहीं बोला है कि उन्होंने मुझे नॉमिनिट नहीं किया तो तुम तो बात ही मत करो, यहाँ पे पूनम उसके बाद पायल जो है वो कहती आप मुझे मत सिखाओ मुझे क्या करना है और इस तरीके से कान बंद कर दे दिये, उसके बाद चेतन जो है वो कहते है हाँ, keep your eyes shut, keep your ears shut and keep your mouth shut, यानि अपना मूँ भी बंद रखो और एक कान भी शुरू कर दिया है, अपने ही टीम की लीडर के साथ चेतन नी पंगा ले लिया है और टीम लीडर ने अपने नए नए खिलाडी के साथ पंगा ले लिया है यानि चेतन के साथ, well इन दोनों का लड़ाई जगड़ा आखिर किस वज़े से हुआ और आगे ये किस तरीक से जा तो यहां पर क्या टीम में फूट पाढने के लिए ब्लू टीम औरेंज टीम के खिलाफ कोई साजर्स रच्छरी है ऐसा आपको लग रहा है What's your take about this? Let me know in the comment section below I'll see you guys soon, तब तक के लिए take care